सबसे पहली जो हार का कारण आपका बना है यहाँ पर, वो उसके लिए मैं मानूंगा सबसे बड़ा दोषी यहाँ पर कोई अगर है, किसी ने सबसे बड़ी गलती की है तो वो ये है कप्तान rohit sharma।
rohit sharma, बिल्कुल।
आप पांचवा दिन आज एक बूंद बारिश नहीं हुई और एक छटाक भर जो है बादल का टुकड़ा नहीं दिखाई दिया।
कुछ नहीं सर,
पांचों दिन धूप खिली रही, पांचों दिन गर्मी रही वहां पर, इतनी गर्मी की किसी को स्वेटर नहीं पहनना पड़ा। लोग गर्मी से बचने के लिए caps and sweaters and goggles पहन के बैठे रहे स्टेडियम में, और आपने वहां पे टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला करके अपनी पांव पर कुल्हाड़ी मार दी और उसी दिन, उसी दिन आपने बता दिया कि इस टेस्ट मैच को हम हार रहे हैं और ये, ये जो हमारा जो मेस है, गधा है, जो ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल है, हमारा सपना दोबारा जो है टूट चुका है।
बिल्कुल। टूट चुका है, बिल्कुल।
It is a matter of time. उसमें औपचारिक मोहर लगने की बात थी, वो मोहर अब से दो सेकंड पहले लग चुकी है। नेथन लायन ने आखिरी विकेट सिराज के रूप में लिया और दो सौ नौ रनों से ऑस्ट्रेलिया ने जीता।
बिल्कुल।
पहले आप न्यूजीलैंड से हार जाते हैं दो हज़ार इक्कीस में और दो हज़ार तेईस में आके आप ऑस्ट्रेलिया से हार जाते हैं, उनका पड़ोसी मुल्क।
और अब
तो कहीं ना कहीं हालत ऐसी है कि Team India का टेस्ट क्रिकेट का इतना बुरा हाल है कि एक खिलाड़ी ऐसा नहीं दिखा जो इवन शुभमन गिल, हालांकि टाइम लगेगा उनको, ऐसा लगा जिसको देख के हमें भविष्य, एक सुनहरे भविष्य की आस जगे।
कोई नहीं सर, कोई नहीं है।
आस भी टूट गई है, सपना भी टूट गया और Team India का इतना पुअर प्रदर्शन, मुझे लगता है कि दो चार खिलाड़ी यहां पर, अ, उनको आज अपने संन्यास का ऐलान कर देना चाहिए, जिसमें से एक है कप्तान rohit sharma।
rohit sharma कभी तो जिम्मेदारी लो,
सबसे पहले हाँ एक जिम्मेदारी लें, अगर थोड़ी भी उनको शर्म आ रही है कि इस तरीके से टीम आ रही है, मैं कप्तानी, मेरी कप्तानी में लगातार दूसरा आईसीसी टूर्नामेंट हार गए और ये तो अब उन्नीस मैचेस खेलने के बाद दो साल बाद आप अगला WTC final खेलने का इंतजार करें आप, जिसका, जिसके बारे में हर कोई कहता है।
बिल्कुल इंतजार करेंगे बाप,
rohit sharma को भी सबसे ज्यादा सिर्फ पचासवां टेस्ट मैच खेल रहे हैं, मतलब टेस्ट मैच खेलने का उन, उनको खुजली सबसे ज्यादा थी कि टेस्ट मैच, टेस्ट मैच, क्योंकि मैं टेस्ट में प्रूव करके जाना चाहता हूं।
बिल्कुल। मुझे खेलना है, खेलना है,
वनडे से खुश नहीं थे, वनडे के सुपरस्टार लेजेंड है, लेकिन टेस्ट में कहीं नामो निशान नहीं है, कहीं पे भी।
हम्म, फ्लॉप
सिर्फ नौ सेंचुरीज वाले एक खिलाड़ी हैं, पचासवां टेस्ट मैच खेल रहे हैं, कप्तानी उन्हें मिल गए।
ओपनर है,
ओपनर भी जब दो हज़ार उन्नीस में बनाए गए तो जगह बची।
बिल्कुल बिल्कुल।
जो खिलाड़ी दो हज़ार सात में डेब्यू करता है, दो हज़ार उन्नीस में आके अपनी जगह बनाता है।
बारह साल बाद,
हाँ, तो ये बंदा, ये तो या तो bcci जाग जाए या फिर वो खुद जाग जाए और बोले कि नहीं मैं व्हाइट बॉल क्रिकेट खेलूंगा। सबसे पहले तो rohit sharma जो है ना, अपने बूट्स जो है वो इंग्लिश में जो कहते हैं ना हैंग his boots, वो भैया वो सबसे पहले क्या मैं संन्यास ले रहा हूं, कप्तानी से हटे। दूसरे खिलाड़ी जिनको तुरंत इमीडिएट इफेक्ट से ड्रॉप कर देना चाहिए वो है चेतेश्वर पुजारा, और तीसरे अजिंक्य रहाणे।
बिल्कुल।
भले ही नवासी रन बनाए लेकिन उनके बस की भी टेस्ट नहीं। आप नई टीम बनाओ, आप हारो, क्योंकि प्रियांशु आपसे थोड़ी देर पहले ही कह रहे थे यहां से, हम जब मैच का आखिरी विकेट चल रहा था, कि प्रियांशु यंगस्टर है और पिछले दस पंद्रह साल से लगातार क्रिकेट देख रहे हैं, मैं बीस पच्चीस साल से देख रहा हूं, छियासी, अस्सी, तिरासी, चौरासी से देख रहा हूं।
नहीं अब
कभी भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि आपका अगला जनरेशन आ नहीं रहा है।
आ नहीं रहा।
आपको पता है यार ये तीन खिलाड़ी इनको लाओ, लेकिन आज हिंदुस्तान के क्रिकेट का इतना बुरा हाल है कि आपको ये नहीं पता कि अगली खेप आपकी कहां से आएगी, अगला टैलेंट आपका प्लेयर कौन है, कोई प्लेयर ही नहीं है।
लाओ। कहां से आएगी, कौन आएगा?
इतना खोखला हो चुका है भारत का टेस्ट क्रिकेट। वनडे और टी ट्वेंटी में कुछ खास अच्छे हाल नहीं है, लेकिन वहां पे बहुत सारे नाम है, लेकिन वो बम बनेंगे या नहीं बनेंगे वो तो वक्त बताएगा।
यहाँ तो आपके पास नाम भी नहीं है।
यहाँ तो नाम भी नहीं है टेस्ट क्रिकेट में, और मुझे लगता है टेस्ट क्रिकेट में इंडिया को अपना ताला लगा देना चाहिए, बोलना चाहिए टेस्ट क्रिकेट हमारे बस की नहीं है।
आईपीएल खेलेंगे।
हाँ, अब, अब, अब बहुत सारे फैंस कहेंगे भैया England, New Zealand, Pakistan, South Africa ये सब तो फाइनल नहीं पहुंची, हम लगातार फाइनल पहुंच रहे हैं। यार फाइनल तो पहुंच रहे हो, लेकिन फाइनल पहुंचने के बाद भी एक ऐसी तस्वीर है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, वो ये कि आपकी टेस्ट क्रिकेट में आप फाइनल कैसे पहुंचे, घर में कैसे पिचेस बना के आप मैचेस जीते हो, और उसके बाद उसके बाद आपने जो परफॉर्मेंस यहां पर आके दी है और जो खिलाड़ी मौजूदा टीम में आपके हैं वो सब का करियर एकदम आखिरी पड़ाव पे है, आखिरी पड़ाव पर भी नहीं है, वो खत्म हो चुका है।
बिल्कुल उत्तरार्ध पे। बिल्कुल।
पुजारा के बस की नहीं है, राणे की बस की नहीं रही है, वो बन गए नवासी रन। rohit sharma कप्तान तो टोटली फिनिश हो चुका है उनका।
पूरी तरह से खत्म।
तो ये हाल है इंडियन क्रिकेट का, टेस्ट क्रिकेट का। मुझे लगता है इस टेस्ट टीम को बदलने की जरूरत है तुरंत इफेक्ट से। आप अगले टेस्ट मैच जब दो टेस्ट मैचेस खेलने जाए ना वेस्ट इंडीज में जुलाई के महीने में, तो एक नई टीम जानी चाहिए, सिवाय virat kohli या एक आध खिलाड़ी और बॉलर्स को छोड़ के।
वेस्ट इंडीज से 12 जुलाई से। बिल्कुल।
मुझे नहीं लगता इस टीम में कोई भी खिलाड़ी जो है डिजर्व करता है। इस टीम से मैं अगर अगले सीरीज में किसी खिलाड़ी को रखूंगा ना, वो मैं विराट और शुभमन गिल के अलावा किसी को नहीं रखूंगा।
जडेजा?
पूरी पूरी जडेजा को शायद, जडेजा को दे देंगे, लेकिन जडेजा भी सिर्फ गेंदबाजी से ऑलराउंड परफॉर्मेंस जीरो ऐसा नहीं चल सकता।
हम्म। नहीं।